अस्सलाम स्टूडेंट, आज हमारे पास है क्लास थ्री की science. हम लोग पढ़ रहे थे chapter number ten, electricity and magnetism. आज हमारे पास है what is magnetism, ठीक है। Magnetism is a force that involve object repelling और अट्रैक्टिंग वन अनदर। Magnetism वो फोर्स है जिससे क्या होती है, uh, वो फोर्स है जो uh, किसी भी ऑब्जेक्ट को रिपल करती है या अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। Repelling mean pushing away, repelling का मतलब होता है अपने से दूर करना। These object are, these object are called magnets and they usually contain matter such as iron that, that have strong magnetic, magnetic qualities, ठीक है। Um, कह रहे हैं कि ये, ये क्या होता है, मैग्नेट वो ऑब्जेक्ट होता है, एक आयरन पीस होता है और उसके अंदर ऐसी क्वालिटी होती है कि वो हर चीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता है, क्योंकि उसके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एक ही डायरेक्शन में जा रहे होते हैं। फर्दर हम आगे बढ़ते हैं। Magnetism work when all the electron in a metal are moving in the same direction. किसी भी मेटल के पीस के अंदर आप लोगों ने ये चेक करना होगा कि वो मैग्नेट है या नहीं है, तो आप लोग क्या करोगे, दूसरे आयरन पीस को उसके साथ अटैच करके देखने की कोशिश करोगे। अगर वो एक दूसरे के साथ अटैच हो गया, इसका मतलब ये है कि उसके जो इलेक्ट्रॉन है ना उस मेटल पीस के, वो एक ही डायरेक्शन में क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। Usually electron move, uh, move all over the, uh, all over the place, but in certain, uh, uh, metal they are moving the same way. कहते हैं जितने भी हमारे पास, uh, बाकी, uh, uh, metals हैं ना, उसके अंदर अलग-अलग डायरेक्शन, जैसे ये देखने एक यहाँ जा रहा है, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, तो अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं ना, तो, uh, कह रहे हैं लेकिन कुछ ऐसे मेटल के पीस होते हैं जिसमें सेम डायरेक्शन में जाते हैं। अब metal with in, uh, uh, with electrons moving in same direction, these, uh, metal is not an magnet. ये वाला कौन, uh, is not magnet, ये वाला मैग्नेट नहीं है। अब metal with electron move in the same direction, this is, is, uh, this metal is magnet. और ये वाला uh, कौन सा मेटल है, मैग्नेट है। Magnets have two, uh, two end known as poles. इसके दो एंड होते हैं, एक और दो। यहाँ पे इसको क्या कहते हैं, पोल्स कहते हैं। One is, one is the north pole and the other one is south pole, north and south pole. The north and south pole of two magnets with attract each other. कहते हैं नॉर्थ पोल और साउथ पोल के जो मैग्नेट होंगे वो क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट, जैसे नॉर्थ साउथ को अट्रैक्ट करेगा, लेकिन अगर हम क्या करेंगे साउथ साउथ को करेंगे तो वो एक दूसरे को रिपल करेगा। बट टू मैग्नेट और टू, टू नॉर्थ पोल और two south pole will repel each other, ठीक है। जब ये सेम होंगे तो एक दूसरे को रिपल करेंगे। I hope so class आपको ये समझ आ गया होगा, अच्छे तरीके से रीड कीजिएगा इसको।